वर्ष 2023 के छह महीनों का एक बड़ा हिस्सा बीत चुका है और 7 जुलाई को हम एक विशेष चर्चा आपके समक्ष लेकर यहाँ MEEN राशि के जातकों के लिए उपस्थित हुए हैं। और इस चर्चा का प्रयोजन मात्र यही है कि अगले जो पाँच महीने 24-25 दिनों का समय यहाँ 2023 का जो बचा हुआ है उसके साथ कुछ बड़ी व्यवस्थाएं परिवर्तन की ओर है। उस परिवर्तन के माध्यम से हम अपने जीवन में संकेतों की सहजता के साथ कैसे अपनी यात्रा को देख सकते हैं, ये महत्वपूर्ण बात है। जनवरी 2023 वो समय रहा जहां MEEN राशि के जातकों को यानी बृहस्पति प्रधान राशि के जातकों को साढ़े सातवीं का प्रथम प्रवास क्रम शुरू हुआ। तो वहीं पर 17 जून 2023 वो समय रहा जहां शनिदेव वक्री अवस्थाओं के साथ में प्रवेश कर गए। सितंबर 2023 वो समय रहेगा जहां देवगुरु बृहस्पति भी वक्री हो जाएंगे। 30 अक्टूबर 2023 को गुरु राहु का बना हुआ चांडाल दोष समाप्त हो जाएगा। राहु एवं केतु परिवर्तन की अवस्थाओं के साथ में होंगे। तो जब ऐसी व्यवस्थाएं परिवर्तन की ओर हो, व्यक्ति अपने कर्म के साथ, अपने आध्यात्मिक प्रवृत्तियों के साथ, स्वास्थ्य संबंधी स्तर विशेष के साथ किस तरह सचेत होकर आगे बढ़ सकता है, ये चर्चा वृतांत प्रमुख रहता है। अब जो महानुभाव यहाँ नौकरी पेशा जीवन में जुड़े हुए हैं, ये बात स्पष्ट रखने की ज़रूरत रहेगी कि आपके लिए जो कई बार लोग कॉन्स्पिरेसी क्रिएट करने की पोजीशन को एस्टेब्लिश करते हैं, जब वो आपके कामकाज के साथ में एक जलन महसूस करते हैं, घृणा महसूस करते हैं, तो वो ऐसे कार्यों की ओर भी जाने वाले होते हैं। उनसे यहाँ आपको संभल कर चलने की पूरी पूरी आवश्यकता है। नौकरी पेशा जीवन में आप कोई भी कमिटमेंट की ओर जा रहे हैं तो उसे लिखित स्वरूप में अपने साथ लेकर चलिएगा। लापरवाही की स्थितियों से दूर रहें। देखिए, द्वादश भावस्थ शनिदेव की स्थितियां हैं तथा ये जो चार्टिंग आप देख रहे हैं ये 7 जुलाई 2023 के अवस्था क्रम के साथ में है। महत्वपूर्ण बात ये कि जब लाभेश और द्वादशेश होकर शनिदेव द्वादश भाव में अपने मूल त्रिकोण के साथ में हो तो आप यहाँ किसी भी मेजर चेंज की ओर जाने से बचिएगा। कोई भी व्यक्ति विशेष के साथ में फैसिनेशन निकल कर आई और हमने डिसीजन ले लिया। मान लीजिए आपकी जॉब चल रही है, ठीक ठाक स्तर के साथ आप हैं, एक मित्र आता और कहता है कि आपके पास में निवेश की गुंजाइश है, हम ये कामकाज शुरू कर रहे हैं, आप इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। एक मित्र आकर कहता है कि आपने अभी तक कन्वेंशनल इन्वेस्टमेंट ही किए हैं, कभी ज़मीन के साथ में हल्का फुल्का इन्वेस्टमेंट किया, कभी आपने एफ डीज आर डीज़ के रूप में, गोल्ड के रूप में इन्वेस्टमेंट किया है, अब आप स्टॉक मार्केट की ओर चलिए, हम बताते हैं आपको रास्ता। आप जिस मार्ग की ओर स्पष्ट हैं ही नहीं, वहां जाने की जोखिम जो ले रहे हैं उसको जोखिम भी नहीं कहा जाएगा, कई बार गलतियों का वो सिरा कहा जाएगा, उसके बारे में हमने सोचा ही नहीं।
इसी वजह से ये स्पष्टता अपने साथ में बहुत गहराई से बनाकर रखिएगा कि हम जहाँ अनुभवहीनता के साथ में हो, जहाँ एक्सपीरियंस बिल्कुल भी नहीं हो, वहाँ अपने रुपए पैसे को, अपने समय को ज़ाया करने से बचना चाहिए। और वहीं पर फैसिनेशन में व्यक्ति, ल्यूक्रेटिव ऑफर में व्यक्ति, अगले की भाषा की स्थितियों के साथ में व्यक्ति गलत निर्णय की तरफ चला जाता है। आप यहाँ जॉब के साथ में भी चल रहे हैं, कोई स्टार्टअप आपको ऑफर देता है, कोई और ऑर्गेनाइजेशन आपको ऑफर देती है, तोलना मोलना, आराम से समय के साथ में खुद को आगे बढ़ाना ज़्यादा अच्छा कहा जाएगा। ये बारंबार निवेदन हम आपसे करना चाहेंगे। यहाँ जल्दबाजी में निर्णय बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इस बात को स्मृतियों में रखिएगा कि कई बार भले ही मुनाफे संबंधित स्थितियाँ जीवन में नहीं निकल कर आ पाई, कोई बात नहीं, परंतु हम बहुत बड़े जोखिम की ओर जाने वाले नहीं हो। गुरु राहु का चांडाल दोष भी द्वितीय भावस्थ क्रम के साथ बना हुआ है। शनिदेव की तीसरी दृष्टि भी अपनी नीचस्थ राशि स्थान के ऊपर है। बारंबार निवेदन है कि आप जिसे वाक पटुता समझते हैं, अपने कम्युनिकेशन के साथ में कन्विंसिंग बेस समझते हैं, उसके साथ ईगो आने लगता है, उस प्रवृत्ति से बचिएगा। पारिवारिक स्तर के ऊपर जो कई बार छोटी-छोटी बातें व्यक्ति विशेष के द्वारा कही जाती है और संबंधों के साथ में कटुता लेकर आ जाती है, निवेदन है कि वहां से भी संभलने का प्रयत्न करें और वहीं फाइनेंशियल बर्डन यहां बढ़ाने से बचें। करबद्ध निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि जिस तरह स्थितियां चल रही है, किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा ही कहा जाता है कि मटेरियलिस्टिक लग्जरी इस तरह से आप बढ़ा लीजिए, जीवन के भीतर आनंद शुमार हो जाएगा। आप सोचते भी नहीं और उस खर्च की तरफ चले जाते हैं, वहीं से ऐसी स्थितियां और नकारात्मक करती चली जाती है। शनिदेव, देवगुरु बृहस्पति, राहु की दृष्टि यहां षष्ठ भावस्थ क्रम के साथ में है। अगस्त के मध्य सिरे तक मंगल की स्थितियां सिंह राशि स्थान में चल रही है। जो महानुभाव व्यापारिक जीवन में है, जो महानुभाव नौकरी पेशा जीवन में है, मंगल की स्थितियों के साथ इस बात को आत्मसात करके रखें कि कोई भी आर्थिक भार अपने साथ बढ़ाने से बचिएगा। देखिए, हम तक पहुंचने से पहले अपने मन तक पहुंचने की आवश्यकता है। मन यदि किसी भी लोभ के साथ में जुड़ा हुआ है, मन ऐसी आकांक्षाओं के साथ में जुड़ा हुआ है जो तथाकथित है, कल आई थी आज दूर हो गई, आज पुनः आई है, कल किसी और स्वरूप में होगी, ऐसी आकांक्षाएं, महत्वाकांक्षाएं, ऐसी स्थितियां जिसको हासिल करने के लिए व्यक्ति लालायित तो रहता है, परंतु अंततोगत्वा कुछ विशेष हासिल नहीं करता। उस प्रक्रिया के साथ में खुद को आप बारंबार यही कहिएगा कि थोड़ा सा रुक कर चलने की ज़रूरत है। षष्ठ भाव के जब भी मंगल होते हैं, वो व्यक्ति को आसान गली की तरफ लेकर जाने वाले होते हैं। रुपए पैसे के मामले में कहीं से भी किसी व्यक्ति विशेष से रुपया पैसा लिया था, साढ़े सात का प्रथम प्रवास क्रम है, उसको समय पर चुका नहीं पाए, किसी और से लेकर वहां व्यवस्था कर रहे हैं और इस क्रम में व्यक्ति उलझता चला जाता है।
जहां पहली बार इस कड़ी की शुरुआत हुई है वहां खुद को रोक देना बेहद अच्छा है। ये निवेदन है आपसे। शत्रु पक्ष यहाँ पर हावी नहीं है, परंतु उनसे आप संभल कर चलिएगा। जैसा हमने शुरुआत में भी कहा था, षड्यंत्रकारी स्थितियाँ सामने आ सकती है। व्यापारिक जीवन के अंदर अत्यधिक खर्चों से बचें। कई बार व्यक्ति अपनी एवरेज को मेंटेन करने के सिलसिले के साथ में गलत लोगों के साथ में कामकाज के व्यवहार कर बैठता है। साढ़े सातवें के प्रथम प्रवास क्रम में वो स्थितियां भी निकल कर आती है। निवेदन है, इस कार्यक्रम के मध्य में आपसे कहना चाह रहे हैं कि हनुमंत उपासना को अपने जीवन के भीतर बहुत गहराई से जगह दीजिएगा। प्रत्येक दिन सूर्योदय के साथ में सूर्य उपासना को अपने जीवन के भीतर पूर्णतया स्थान दीजिएगा। दीप्त पुंज की उपासना करने की तरफ व्यक्ति जब जाता है तो आत्मा के कारकाधिपति की वो उपासना व्यक्ति को गलत निर्णय की तरफ प्रवर्तमान नहीं होने देती। सुबह आपने सोचा है कि इस निर्णय की तरफ चला जाता हूं, शाम को खुद के साथ होते हैं और उसको बदल देते हैं। उसी निर्णय की वजह से आप खुद को स्थिर भी करते चले जाते हैं और बड़े नुकसान से बच जाते हैं। यही स्पष्टता अपने साथ में आप लेकर चलिएगा। ये भी निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि इस समय विशेष के साथ में चलते हुए द्वितीय भावस्थ जो क्रम यहाँ गुरु और राहु का जुड़ा हुआ है, ये बारंबार आपसे बताता है कि व्यापारिक जीवन में घर परिवार के साथ किसी भी कामकाज को करने की ओर जा रहे हैं, क्लैरिटी बनाकर चलें। और वहीं पर रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट ज़रूर है, परंतु भले ही व्यापार हो, नौकरी हो, पारिवारिक स्तर हो, कुछ हिडन प्रॉब्लम्स सामने निकल कर आ सकती है, उसे संभलिएगा। ये भी याद रखें, अष्टम के केतु है, आपका हुनर आपको बहुत अच्छे से जगह दिलवा सकता है। हृदय संबंधी रोगों से चतुर्थ भावस्थ सूर्य जो कि 16 जुलाई 2023 तक रहेंगे, उनसे थोड़ा सा आपको संभलना चाहिए। यानी कि हृदय संबंधी रोग में कोई भी गफलत निकल कर आती है, प्रॉपर बेस के ट्रीटमेंट की ओर चलें। और एक विशेष बात कि जो 16 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक का समय रहेगा, जब सूर्य लगभग लगभग सिंह राशि स्थान के साथ में चलने वाले होंगे, वहाँ बोन्स और जॉइंट्स के स्टिफनेस से ख्याल रखें। शनिदेव और सूर्यदेव का दृष्टि संबंध बनने वाला होगा। ये दोनों ही पिता पुत्र रूपी ग्रही व्यवस्थाएं आदर्श शत्रुवत स्थितियों को निर्मित करती है। और व्यक्ति कई बार अपनी हेल्थ के साथ में जो नेगेटिव पोजीशंस निकल कर आती है उसको इग्नोर करता चला जाता है और फिर आखिरकार वो अवस्थाएं थोड़ी सी दुविधा दे देती है। उसे पहले ही संभला जाए तो अति उत्तम है। ये याद रखने की ज़रूरत है कि या तो निर्णय के साथ में पूरे तरीके से रुक गए या आकस्मिक तौर पर निर्णय ले लिया। इन दोनों ही स्थितियों से खुद को आप संभाल कर चलने का प्रयत्न करें। कमीशन संबंधी कामकाज आपके लिए शुरुआती तौर पर बेटरमेंट दे रहा है। वहीं स्टॉक मार्केट में अभी की बात करें तो 8 जुलाई से 24 जुलाई तक पॉजिटिविटी है और उसके साथ ही साथ जो 16 अगस्त से 15 सितंबर तक का समय अंतराल है वहाँ पर भी अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स आप देखने वाले होंगे। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर इन 4 महीनों के साथ में चलते हुए वाणी पर नियंत्रण रखें। कोई भी व्यक्ति आपको उकसावे की तरफ लेकर चल रहा है उसको वहां पर जीतने का मौका बिल्कुल नहीं दें। हम धैर्य के साथ में हैं, हम मन के अनुशासन के साथ में हैं, हम उन सारी पोजीशन से दूर हैं जो नेगेटिव करने की ओर जाती है। विशेष बात यह है कि शनिदेव की जो दसवीं दृष्टि का आधार है वो यहाँ भाग्य आध्यात्म भाव पर है। इसी वजह से आपकी आध्यात्मिक चेतनाएं हनुमंत उपासना के साथ में जागृत होने की प्रक्रियाओं में हो सकती है। गृहस्थ पक्ष के साथ में ठीक-ठाक स्थितियां हैं। जो भी महानुभाव किसी रिलेशन में चल रहे हैं उनके लिए जो 8 से 24 जुलाई तक का समय अंतराल है और उसके बाद में जो क्रम अक्टूबर के साथ में रहने वाला होगा, पूरा ही महीना उस अवस्था के साथ में देख लीजिए। रिलेशन के साथ में चलते हुए बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स डेवलप रहेंगे। कोई भी इंटरव्यू आदि निकल कर आता है, आप यहाँ पर ओवर कमिटेड होने से बचें। अभी तो एक बार हाँ कर देते हैं, बाद में देखते रहेंगे। ऐसी व्यवस्थाओं के साथ में व्यक्ति खुद को उलझा बैठता है। इसी प्रक्रियाओं से आप पूर्णतया बचिएगा। कुल जमा जोड़ यहाँ प्रत्येक दिवस को गणनाओं के साथ लेकर चलने की आवश्यकताएं हैं। हम अपने कर्म को संबल देने वाले हों, यही व्यवस्था लेकर चलते हैं तो ज़्यादा बेहतरी। ये थी विशेष चर्चा मीन राशि के जातकों के लिए अग्रिम लगभग लगभग छः महीनों की। हम इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।